श्री राधा कृष्णाय नमो नमः। सर्वप्रथम मैं भगवान श्री राधा कृष्ण के श्री चरण कमलों की वंदना करता हूँ। आप सभी भक्त श्रोताजनों को भी सादर नमस्कार करता हूँ। ग्रंथ श्री राधा रस सुधा निधि से आज हम उस अध्याय का श्रवण करने वाले हैं, जिसका शीर्षक है श्री राधा की दिव्य गुणावली, जो इस ग्रंथ में इस प्रकार से वर्णित है। श्री कृष्ण प्रेम के प्रबल चिन्ह समूह द्वारा जिसके अंतस के समस्त अन्य आवेश दूर हो गए हैं, जो अपार करुणा के सिंधु स्वरूपा है, जिसका दिव्य सौंदर्य मधुर लावण्य से सुलिल है, जो सभी वेदों के लिए अलक्ष्य है, रस सागर है, वही कोई अनिर्वचनीय सुकुमार राधाख्य रत्न जययुक्त हो रहा है। पिछले श्लोक के बाद श्री राधा रानी के नित्य प्रांतों के संचालन से श्री कृष्ण वशीभूत है। समग्र विश्व को भी प्रेम रस में पलावित करती है नेत्रों की माधुरी। स्फूर्ति के आस्वादन से श्रीपाद का चित्त विभोर है। स्फूर्ति के देवता अपार सौंदर्य माधुर्य में श्रीपाद का चित्त मन निमज्जित कर बाहर भीतर खेल रहे हैं। स्मरण साधक जगत के विषय में मूक होकर नित्य ही इस अलौकिक माधुर्य का आस्वादन प्राप्त करता है अपने चिंतन में। इस रस का बिंदु मात्र आस्वादन होने पर विश्व में सभी कुछ तुच्छ लगता है। प्रेम भक्ति सुधा निधि ताहे डुब निर्वधि आर जत शार निधि प्राय। श्रीपाद की राधा निष्ठा कैसी अद्भुत है। राधा रानी के अतिरिक्त अन्यत्र कहीं मन नहीं। जिनके साथ नित्य संबंध है, उनके प्रति ऐसा ममत्व होगा ही। राधा पद सुधार साधक का भी परम अवलंबन है। देह देह कादि सभी जाएगा, सभी अनित्य है। किसके पास जाकर खड़ा होऊँगा? करुणा में श्री गुरुदेव ने मुझे राधा दासत्व का स्वरूप बता दिया है। अतएव श्री राधा चरणों को छोड़ मेरे खड़े होने की और जगह नहीं। अनन्य राधानिष्ठ भक्त में ऐसा मनोभाव थोड़ा बहुत जगेगा ही। स्मरण स्वप्न एवं स्फुरन में श्री राधा माधुर्य की यत्किंचित उपलब्धि होगी ही तभी तो आश्वास। श्रीपाद नित्य परिकर है, ममता के अतिशय से चिन्हित है उनका प्रेम। तभी प्रत्येक श्लोक में हृदयस्थ निविड़ ममता की अभिव्यक्ति है। पिछले श्लोक में श्रीपाद ने स्वरूपावेश में श्रीमती के नयन माधुर एवं कैशोर माधुर का आस्वादन प्राप्त किया था। स्फूर्ति में विराम आने से हाहाकार मच गया। इस श्लोक में विरह आरतीपूर्ण चित्त में श्रीमती के गुण माधुर्य का स्फुरन हुआ है। श्रीपाद ने श्रीमती का वर्णन किया है नवरत्न के रूप में। इससे किसी के मन में यह बात आ सकती है कि क्या श्रीमती का अंग प्रत्यंग रत्नों की तरह सुकठोर है। ऐसे प्रश्न की संभावना को ध्यान में रखकर श्रीपाद बाह्य वेश में कहते हैं, राधाख्या किमपि सुकुमार विजयते।
राधा नामक कोई अनिर्वचनीय सुकुमार रत्न जयुक्त हो रहा है। वे उस राधा नामक रत्न को इस श्लोक में पांच विशेषणों से विशेषित कर रहे हैं। अमंद कृष्ण प्रेम के चिन्ह से जिनके हृदय के समस्त निर्बंध या अन्य आवेश शिथिल हो गए हैं। अमंद का अर्थ है अति शुद्ध या तीव्र प्रेम। भगवत प्रेम सोपाधि एवं निरुपाधि भेद से दो प्रकार का है। सोपाधि प्रेम में विमलता नहीं, इसलिए उसका आस्वादन भी विमलताहीन है। जहाँ प्रेम निरुपाधि है, वहाँ आस्वादन या रस भी विमल है। उस आस्वादन के अतिशय से प्रेमी के श्री कृष्ण के अतिरिक्त अन्य आवेश दूर हो जाते हैं। कृष्ण पाद पंक गंध जय इन पाए, ब्रह्मलोक आदि सुख तारे नहीं भाए। व्रत सुंदरियों में निरुपाधि या निर्मल प्रेम की चरमता है। उस प्रेम की उन्मादना में वे सभी कुछ त्याग कर श्री कृष्ण भजन की परम सामर्थ्य प्राप्त करती हैं। लोक धर्म, वेद धर्म, देह धर्म कर्म, लज्जा धैर्य देह सुख, आत्म सुख मर्म, दुस्तज्ज आपर्थ निज परिजन, स्वजने करे जत ताड़न भत्सन, सर्व त्याग करी करे कृष्णेर भजन, कृष्ण सुख हेतु करे प्रेम सेवन। यह के कहिए कृष्ण दृढ़ अनुराग, स्वच्छ धौत वस्त्रे जैसे नाही कौन दाग। श्री राधा ब्रज सुंदरियों की शिरोमणि स्वरूपा है, अतएव उनमें निरुपाधि या सुनिर्मल प्रेम की पराकाष्ठा है। कांता प्रीति में पांच उपाधियां है: स्वसुख तात्पर्य, ऐश्वर्य ज्ञान, सौंदर्य आदि गुणों का अनुसंधान, पति आदि संबंधों का अनुसंधान, वरमन और मैं रमणी इत्यादि धारणाएं श्री राधा के प्रेम में ये उपाधियां नहीं है, इसलिए उनमें कृष्ण आवेश की और कृष्ण के अतिरिक्त अन्य आवेशों के त्याग की भी परिकाष्ठा है। श्रीमती दयापार अर्थात अपार करुणा के सिंधु स्वरूपा है, जो आश्रित जनों पर अपार करुणा बरसाती रहती है। यहाँ तक कि अनाश्रित जनों पर भी उनकी अबाध करुणा राशि के बरसने की बात सुनी जाती है। इस प्रसंग में ब्रजधाम की एक सुप्रसिद्ध सत्य घटना को उल्लेख करता हूँ। पंजाब के एक स्त्रैण युवक को स्त्री वियोग होने पर स्त्री के विरह में उन्माद हो गया। वो उन्मादी युवक चित्त विक्षेप के कारण नाना स्थानों में भ्रमण करता हुआ एक बार वृंदावन आया। वह दिन वह राधा रानी के मायके बरसाने में गहन रात के समय स्त्री के विरह में रोने लगा। उसकी स्त्री का नाम था किशोरी। हा किशोरी कहकर विलाप करते हुए स्त्री को पुकारने लगा। अपार दयावती श्रीमती राधा रानी उस क्रंदन को सुनकर ललिता से बोली, ललिते, यह जो परम भक्त आवेग के आवेग के साथ मुझे पुकार रहा है, उसे शीघ्र मेरे पास ले आओ। ललिता बोली, राधे, वो तुम्हारा भक्त नहीं है, वो तो नारकी है, स्त्री प्रेम में पागल है, उसकी स्त्री का नाम है किशोरी, इसलिए उसका नाम लेकर पुकार रहा है, तुम्हें नहीं बुला रहा। करुणा में राधा रानी ने कहा, ललिते, सो तो मैं जानती हूँ, पर क्या करूँ बताओ, यह पुकार सुनकर मेरा चित्त विगलित हुआ जा रहा है, मैं अस्थिर नहीं रह पा रही हूँ, कारण यहाँ तो सभी मुझे ही किशोरी कहते हैं, इसलिए तुम उसे प्रेम देकर मेरी सखी बनाकर मेरे पास ले आओ। इस दृष्टांत से श्रीमती की नारकी व्यक्ति के प्रति भी परम करुणा का संकेत मिलता है। एक नारकी व्यक्ति से लेकर दया सिंधु श्री गोविंद तक सभी श्रीमती के करुणा द्वार पर भिखारी हैं। श्री गोविंद भी नित्य ही उनके करुणा रस से संचित होकर अपने को धन्य मानते हैं। प्रेमिकों की करुणा सच्चिदानंद घन भगवान का नित्य काम है। यह शास्त्र एवं महाजनों द्वारा अनुमोदित सिद्धांत है। श्रीमती राधा रानी में प्रेम परम महान है, अतएव उनकी करुणा भी श्री कृष्ण को परम काम्य है। उन्होंने परम करुणा में श्रीमती की कृपा दत्त उनकी भाव कांति लेकर ही इस विशेष कली में श्री गौरांग रूप में व्रज की तीन अधूरी वांक्षाओं के आस्वाद का सौभाग्य प्राप्त किया और व्रज के निगूढ़ भंडार में अपार करुणा सागर रूपिणी श्रीमती की कितनी करुणा सुरक्षित थी, वह जग जीवों को खोलकर दिखा दिया। श्री राधा का भाव अंगीकार किए बिना वे इतने दयालु नहीं हो सकते थे। श्रीमती की दो दिनों को पावन करने वाली करुणा की जय हो। तीसरी बात, श्री राधा दिव्य अक्षम मधुर लावण्य ललितम, अर्थात दिव्य सौंदर्य माधुर लावण्य द्वारा सुललित है। यह सौंदर्य विश्व के सौंदर्य जैसा नहीं, यह महाभाव से उत्पन्न सौंदर्य है, तभी शवि शब्द से पहले दिव्य का प्रयोग किया गया है। यह सौंदर्य दिव्य या चिन्मय है, इसलिए भाषा द्वारा वर्णनीय नहीं। अनुभवी भक्तों को अनुभवगम्य और ध्यान में आस्वाद है। वह मधुर लावण्य से सुललित अथवा परम मनोहर है। लावण्य का अर्थ है कांतिमाला रह रहकर श्री अंग से झरझर पड़ती है। यह मधुर लावण्य लावण्य सा श्री गोविंद के लिए भी परम आस्वाद है। सखी मंजरियों के नयन मीन इस ललित लावण्य सिंधु में सतत तैरने का सुख भोगते रहते हैं। श्रवण कीर्तन चिंतन में श्री राधा का यह ललित लावण्य साधक भक्तों को भी नित्य आस्वाद है।
फिर राधा निखिल निगमैर यप्तातितरा अलक्ष्य, निखिल निगम शास्त्रों के लिए अतिशय दुर्लक्ष्य निगम शास्त्र अति विपुल है। उसके किसी अंश में कर्म, किसी में ज्ञान और योग, किसी में भक्ति की बात वर्णित है। परम रहस्य अथवा निगूढ़ ब्रज भक्ति का तत्व निगम शास्त्र के अति गुप्त रूप से हृदय संपुट में छिपा रखा है। ब्रज की भी परम निगूढ़ जो श्री राधा है, वह निगम शास्त्र के लिए नितांत अलक्ष्य है। यह कहना ही पर्याप्त है। यहाँ तक कि निगम कल्पतरु के रसमय फल श्रीमद् भागवत में भी श्री श्री सुखदेव मुनि ने देह में आत्मा की तरह और मंथन काष्ठ में अग्नि की तरह श्री राधा तत्व को गुप्त भाव से छिपा लिया है। परम रहस्यमय तत्व को इसी प्रकार छिपाए हुए रखना अखिल निगम शास्त्र और महाजनों को प्रिय है। निगम शास्त्र के सार पंचम वेद श्री गीता में ब्रह्म ज्ञान को गुह्य, परम मात्म ज्ञान को गुह्यतर और भगवत ज्ञान को गुह्यतम कहा गया है। शरणागति मूलक प्रेम धर्म को भगवान ने गीता के उपसंहार में सर्वगुह्यतम कहा है। उसी प्रेम तत्व की परम सार अथवा साक्षात प्रेम लक्ष्मी है श्री राधा। अतएव निगम शास्त्र के लिए वे अलक्ष्य तत्व होंगी, यह सहज ही अनुमेय है। श्रीमन महाप्रभु ने इस विशेष कली में इस परम रहस्यमय तत्व के साथ जगजीवों का परिचय कराया है एवं वेदों के लिए निगूढ़ होते हुए भी कलिहत जीवों को स्वेच्छा से राधा दास्य रूपी सर्वोत्तम जातीय प्रेम भक्ति का अधिकारी बनाया है। तभी तो महाजनों ने गाया है, कर लोचन पान रूप लीला दोहुगान आनंदे मगन सहचरी, वेद विधि अगोचर रत्न वेदर पर भजनीति किशोर किशोरी। और अंत में कहा, श्री राधा रसाम्भोधे सारम, रस सिंधु का सार है। कवि लोग श्री राधा वदन की सुधा निधि चंद्र से तुलना किया करते हैं, किंतु प्राकृत जगत के क्षीर सिंधु से उत्पन्न चंद्र के साथ राधा वदन की तुलना नहीं हो सकती। यदि प्रेम रस सिंधु से किसी सुधा निधि या चंद्र का आविर्भाव होता है तो उसके साथ श्री राधा वदन चंद्र की किंचित तुलना की जा सकती है। अथवा जैसे सागर मंथन से सिंधु सार अमृत निकला था, वैसे ही प्रेम रस सिंधु का सार वरामृत स्वरूप है महाभाव। वह वह महाभाव ही श्री राधा का स्वरूप है, इसलिए वे रस सिंधु सार है। अथवा रसाम्भोदे श्री कृष्ण से सारम, अखिल रसामृत सिंधु श्री कृष्ण को भी सार या प्राण स्वरूपनी है श्री राधा। एक बार श्री कृष्ण ने माननी राधा के मान की संतुष्टि के लिए उनके पादमूल में बैठकर शाशुर नेत्रों के साथ हाथ जोड़कर कहा था, हे राधे, तुम ही मेरा भूषण हो, तुम ही मेरा जीवन, तुम ही मेरे संसार सिंधु की रत्न स्वरूप हो, इसलिए तुम मेरे प्रति सतत अनुकूल रहो। ये मेरी एकांत यत्न है। प्रेम की अधिष्ठात्री देवी श्री राधा के प्रति प्रेम वश भगवान की ऐसी उक्ति युक्ति संगत ही है। कारण प्रेम वस्तु की एक बिंदु भी जैवाधार में प्रकट होने पर उस जीव शक्ति के द्वारा द्वार पर श्री भगवान ने आत्मसमर्पण की बात की। उन्होंने स्वयं सर्व वेदांत सा श्रीमद् भागवत में तारस्वर से घोषणा की है। भगवान ने दुर्वासा से कहा, हे विप्र, मैं अस्वतंत्र की तरह सदा भक्त के अधीन रहता हूँ। कारण भक्तजन मुझे अति प्रिय है। साधु भक्त मेरे हृदय पर अधिकार किए विराजते हैं। अतएव प्रेम लक्ष्मी श्री राधा के द्वार पर श्री कृष्ण की ऐसी वश्यता अति समीचीन है। श्रीपाद बोले, वही राधाख्या किमपि सुकुमार विजयते। वही राधा नामक अति सुकुमार रत्न सर्वोत्कर्ष के साथ विराज करता है। इस प्रकार से ग्रंथ श्री श्री राधा रस सुधा निधि से आज के अध्याय की संपन्नता होती है, जहां हमने श्री राधा रानी के दिव्य गुणावली का श्रवण किया। श्रवण करने के लिए और अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपको धन्यवाद। श्री राधा कृष्णाय नमो नमः।